waheguruji का खालसा, श्री वाहेगुरु जी की फतेह। janamsakhi दस गुरुओं की Suraj Prakash Granth Sakhi Guru Arjan Dev Ji की Guru Jee Ke Prasiddh Premi Sikhon Ki Varta। Ganga Ram ब्राह्मण। बठिंडे का रहने वाला एक ब्राह्मण गंगाराम एक बार ऊँटों पर बाजर लाद कर बेचने के लिए अमृतसर आ गया। उस समय गुरुजी संतोखसर की सेवा करवा रहे थे। गंगाराम ने देखा कि यह हजारों मजदूर काम कर रहे हैं, यहाँ उसका बाजार बिक जाएगा। वह गुरु के लंगर में से भोजन खाकर बड़ा खुश हुआ। एक दिन उसने लंगर में से अनाज की कुछ कमी को देखकर अपना पाँच सौ मन बाजरा तोलकर लंगर में डाल दिया। इतनी देर में वैसाखी का मेला आ गया। मेले पर जो संगत गुरुजी के दर्शन करने आई, उनकी ओर से बहुत भेंट गुरुजी को अर्पण हुई, जिसमें अनाज, वस्त्र और नकदी पैसे इकट्ठे हो गए। मेले की समाप्ति के उपरांत गुरुजी ने आज्ञा की कि गंगा राम का हिसाब करके उसको बाजरे का मूल्य दे दिया जाए। धन गुरु नानक। जब गंगा राम को बाजरे का मूल्य ले लेने को कहा गया तो उसने कहा, महाराज, मैं आप जी की सेवा करके अपना जन्म सफल करना चाहता हूँ। बाजरे का मूल्य मैंने नहीं लेना, यह मेरी सेवा स्वीकार की जाए। मुझे अपना सिख स्वीकार करके नाम दान दे दिया जाए। उसकी श्रद्धा और प्रेम को देखकर गुरुजी ने उसको चरण पावली और सतनाम का उपदेश देकर अपनी सिक्खी बख्शी दी। धन गुरु नानक। सिक्खी प्राप्त करके गंगाराम रात दिन एक करके गुरुजी की सेवा में लग गया। गंगाराम को सेवा का मेवा मिल गया। उसको रिद्धियाँ सिद्धियाँ की प्राप्ति हो गई। तदुपरांत वह अपने गांव चला गया और जो वचन मुंह से कहता वही पूरे हो जाते थे। धन गुरु नानक। भाई अजब और अजाइब। श्री अमृतसर सरोवर की सेवा के समय डोरोली भाई के रहने वाले दो सिख भाई अजब और अजाइब बड़े प्रेम से सेवा करते थे। उन्होंने और भी कई सिखों को प्रेरित करके गुरु घर की सेवा में लगाकर सिक्खी धारण करवाई। बाहर से आई संगत से पैसे इकट्ठा करके भी गुरुजी की सेवा में दे देते थे। धन गुरु नानक।
इन दोनों की सेवा से प्रसन्न होकर गुरुजी ने इनको तहसील जिलों के गांव धर्मकोट की सिक्खी बख्शी और गुरुमति का प्रचार करने के लिए आज्ञा दी। इस कारण इन्होंने अपना जीवन सफल करके बहुत यश प्राप्त किया। धन गुरु नानक। वाहेगुरु जी का खालसा, श्री वाहेगुरु जी की फतेह। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।